नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं, मस्त हैं और सुबह का टाइम है ये और बच्चे चले गए हैं स्कूल। अब तो फिर भी खैर टाइम थोड़ा सा चेंज हो गया है, वरना तो साढ़े छः बजे ही वैन आ जाती थी और बच्चे मतलब नींद भी नहीं पूरी होती थी, बच्चों की मुश्किल से उठाना पड़ता था। और अभी शायद थोड़ा और टाइम चेंज हो जाए क्योंकि और देखो सुबह साढ़े सात बजे चले जाते हैं वे और पौने तीन बजे आते हैं, फिर भी देखो और टाइम चेंज होगा तो मुझे तो ऐसा लगता है कि चार चार बजे ही आया करेंगे। और अभी पापा जी गए हैं छोल में, पापा जी की छोल में लग गई है ड्यूटी। पहले तो बाजरा बाजरा था तो अभी बाजरा ख़त्म हो गया है तो खेत में पता नहीं गेहूँ बोएँगे कि सरसों बोएँगे पता नहीं अभी। तो उसमें वो कर दिया है, क्या बोलते हैं उसको, पानी दे दिया, पले बोलते हैं कि पले कर दी उसमें। तो जब वो बताओ आएगा तो तब उसमें बोया जाएगा कुछ वो या तो गेहूँ बोएँगे क्योंकि गेहूँ का और सरसों का ही सीज़न है, अभी मौसम है। और तो बस पापा जी जा रहे हैं छोल में और मैं लग रही हूँ इधर चूल्हा साफ़ करने के लिए। सुबह के टाइम डेली चलाते हैं चूल्हा और अब तो मतलब बच्चे भी नहा के जाते हैं गर्म पानी से और दूध चाय सब चूल्हे बन जाती है और बच्चों का पानी भी गर्म हो जाता है। तो मैंने चूल्हा साफ़ कर दिया है और इधर मम्मी लग रही है जमी तोड़ने, फुल स्पीड में लग रही है, फुल एनर्जी में। मतलब डब्बा है वो <laughs> मतलब जैसे तो मम्मी बोल रही है कि सर्दियाँ जैसे अच्छी सी सर्दियाँ शुरू होती हैं तब तक उसको डब्बे को भर के रख देती हूँ। और मम्मी का ये है कि इनको आलकस नहीं आता। <laughs> पता नहीं क्या, जैसे मतलब कई बार तो जब मैं सो के उठती हूँ ना तो सुबह का दूध निकालती हैं ये, दूध वूध निकाल के और देखती हूँ कि जमे तोड़ने बैठती हैं। तो पता नहीं मुझे आलकस आ जाता है तो इनको नहीं आता आलकस, पता नहीं फुल एनर्जी के साथ काम करती हैं ये। आलकस ज़रा सा भी नहीं है इनके अंदर, जो काम करना तो करना बस। और इधर झाड़ू वाड़ू लगा के मैंने, तो पहले तो मैंने झाड़ू ही लगाई थी, फिर बाद में बर्तन साफ़ किए, क्योंकि जैसे परात वगैरह होती है तो थोड़ी पानी वानी डाल के रख देते हैं उसको, कुछ बर्तन सूखे से होते हैं उनमें पानी डाल के फूल जाते हैं, तो मैं कभी बर्तन साफ़ कर देती हूँ पहले, कभी झाड़ू लगा, अधिकतर तो झाड़ू ही लगाती हूँ, क्योंकि झाड़ू से ये हो जाता है जो सामान इधर उधर बिखरा पड़ा होता है वो सेट हो जाता है और मतलब साफ़ सुथरा सा लगता है घर। अचानक से कोई आ जाए तो अपने आप में शर्मिंदगी महसूस नहीं होती। और इधर ये पतीलियाँ हैं, जैसे एक में दूध गर्म होता है, एक में चाय गर्म होती है, सॉरी <laughs> दूध गर्म होता है, एक में चाय बनती है और एक में होता है पानी गर्म। तो तीनों पतीले हैं, कितनी भी कोशिश कर लो, जितनी ये राख से चमकती हैं इतनी जो आपका विम बार होता है उससे कितना ही घिस लो उससे नहीं चमकेंगी। देखो राख में क्या जादू है, बस मैंने इसमें थोड़ा सा सरफ डाला और बाकी सारी राख है। हाथ तो <laughs> ये तो है खैर, ये तो हाथ चमका लो, हाथ तो खैर गंदे होएंगे ही, मतलब अभी मौसम चेंज हो रहा है तो इस मौसम में तो अच्छे अच्छे के हाथ ख़राब हो जाते हैं। तो ये तो हाथ चमका लो या बर्तन चमका लो। तो ये तो है। तो वैसे हो जाते हैं हाथ साफ़, जैसे कपड़े वपड़े धोते हैं। साबुन से हाथ धो लो फिर भी हो जाते हैं, पर ये है बर्तन तो साफ़ रहते हैं। तो इधर मैंने ये तीनों पतीली जो होते हैं, क्या बोलते हैं इनको? हम्म, चूल्हे के औज़ार होते हैं जो, चिमटा, फूकनी, संडासी वगैरह सब कुछ धो दिए हैं। और मतलब देखो दिख रहा होगा आपको कि कितनी शाइनिंग आ रही है बर्तनों में, राख से चमका के। और कुछ अंदर का ये होता है मतलब अंदर मतलब जैसे लाइट तो होती है पर इतना पता भी नहीं चलता। कई बार कर देती हूँ मैं पतीली साफ़ और जितना बाहर आके मतलब चांदनी में हमको अच्छे से दिखाई देता है रोशनी में और इससे हो भी जाता है। कहने की बात नहीं है ये, राख से हो जाते हैं बर्तन बिल्कुल। अभी पीछे से जब मैंने दिवाली की सफ़ाई की थी तो वो सारे बर्तन, किचन के जितने सारे बर्तन थे सबको राख से ही साफ़ किया था और बिल्कुल चमक गए थे। थोड़ी मेहनत तो लगी थी, सारा पूरा किचन बाहर रख दिया था निकाल के। मम्मी तो बल्कि देख के यूँ कह रही थी कि ये क्या कर दिया <laughs> कि पूरा ही बाहर निकाल दिया। मुझे तो इसे देख के वो हो रही, घबराहट हो रही, क्योंकि ये खेत में से आई थी और फिर देखा सारा घर फैला पड़ा। और इधर मम्मी वो कर रही थी, जैसे भाई दूज पे खील आती हैं तो खील खा रही थी और फिर मैंने नमक पीसा वो। और फिर आ गए थे पापा जी और टाइम शायद डेढ़ बज रहा है अभी। दिखाया तो है मैंने, पर मैंने खुद नहीं देखा। तो पापा जी ने आके बोला कि पानी नहीं गर्म किया, वैसे तो मैंने चूल्हा वुल्हा सब साफ़ कर दिया था, यहाँ से धो भी दिया था और पतीला भी साफ़ कर दिया था। तो अभी पानी ठंडा लगता है, जैसे थक के आते हैं ना तो गर्म पानी में नहा लेते हैं तो शरीर की जो अकड़ान सी होती है ना वो दूर हो जाती है। फिर पापा जी बोलने लगे कि पानी गर्म नहीं किया, तो तब तक पापा जी गोले लेके आए और तब तक मम्मी ने चढ़ा दिया चूल्हा। और देखो मतलब एक कट्टा तोड़ दिया मम्मी ने जवों का और दूसरे का आटा बना के रख दिया <laughs> कि जब तक मतलब और काम करूँगी ये आटा सेट हो जाएगा तब तक मतलब <laughs> ब्रेक लेती नहीं, एक के बाद एक के बाद एक काम करती चली जाती हैं। और इधर बच्चे आ गए थे और अभी बच्चे आए हैं पौने तीन बजे के करीब, तो उनको मैंने खाना दिया है अभी। वैसे तो पहले बर्तन तो मैंने जब सबने खाना खाया था तो पहले ही बर्तन साफ़ कर दिए थे मैंने, और अभी बस थोड़े रह गए थे, जैसे पापा जी ने सबसे लास्ट में खाना खाया है तो पापा जी के रह गए थे और बच्चों के लंच वंच हैं, अभी मैं उनको साफ़ कर रही हूँ।
और बच्चे खा रहे हैं खाना अंदर बैठ के। और बच्चों का ये होता है कि मतलब अगर उनको पसंद का खाना मिल जाए ना उनका अपना तो पूरा लंच फिनिश करके आएँगे। आरू का तो खैर, आयु तो आता ही है हमेशा ख़त्म करके आरू की होती है मुझे टेंशन, क्योंकि ये जो इसको मतलब इसकी पसंद का नहीं होता कुछ तो मैं इसको एक रोटी देती हूँ लंच में, उसमें से भी ये आधी खा के जाएगी और सुबह को बस दूध पी के जाती है ये और कुछ नहीं। थोड़ा सा मतलब एक गिलास ही दूध पी के जाएगी और अगर मैं इसको रोटी वगैरह दूँ बाद में तो बोल देती है, नहीं मम्मा पेट भर रहा, फिर ज़्यादा भर जाएगा। तो इतना इसका खाना है और खैर हो जाती है मतलब मन को तलस, सॉरी तसल्ली जब बच्चे पूरा लंच फिनिश करके आते हैं कि हाँ भाई इन्होंने पेट भर के खाना खा लिया। और इधर ये देखो आरू अभी भी खा रही है खाना। तो आलू बनाए थे और दही जमा के मैंने लस्सी सी बना ली थी उसकी। और मैंने इसको नीचे ही बोल दिया था बैठने के लिए कि नीचे ही बैठ जाओ बाबू आप, क्योंकि इसका अधिकतर ऐसा ही होता है, ये बेड पे गिरा देती है। और नीचे बैठ के ये खा भी लेती है मतलब अच्छे से, और बेचैन सी रहती है ये तो इस वजह से मैं नीचे बिठा दिया इसको। और वैसे खाना खाना भी चाहिए नीचे ही बैठ के। तो इधर मम्मी ने फिर अपनी ये शुरू कर दी है जमी तोड़ने के लिए। देखो आधा मतलब कट्टा भरने वाला है, आधा कट्टा तो हो ही गया, आधा फोल्ड किया हुआ है, आधे से कम। और मैं भी बर्तन वर्तन साफ़ करके लग गई हूँ अपने काम में तो दोनों लगे हैं अपने अपने काम में। बस खाना वाना खा के मैंने भी वो किया मतलब थोड़ा बहुत रेस्ट किया पाँच सात मिनट का, फिर बच्चे आ गए थे। और बस फिर ये है जो सलवार है, ये मतलब सूट भी मैंने कटिंग करके रखा हुआ। तो मैंने सोचा पहले मैं क्या सलवार ही सील देती हूँ, क्योंकि सल <laughs> मुझे सलवार सीलने में ज़्यादा टाइम लगता है मतलब ये मेरा सोचना है कि ज़्यादा टाइम लगता है, वरना सबकी अलग अलग है, किसी को सूट में दिक्कत होती है कि सूट में ज़्यादा टाइम लगता है। बस मोहरियों में ही होता है और सूट का गला बन जाए तो झट से सूट तैयार। तो बस पहले मैं सलवार ही लेके बैठ गई हूँ और ये मतलब मम्मी शादी में जाएगी तो उसकी तैयारी हो रही है। मम्मी के सूट सील रही हूँ मैं। फ़िलहाल तो यही सीलना है। अगर मम्मी बोलेगी कि और सीलना है, वैसे तो दो तीन है मम्मी के सूट जो सीलने हैं, तो अभी देखते हैं कौन सा सीलना है। आज तो मैं भी मैं ये सलवार तैयार कर दूँगी और सूट करूँगी कल तैयार। तो शादी है दस तारीख की और मम्मी पता नहीं कब जाएगी, एक दिन पहले जाएगी या दो दिन पहले जाएगी, इसका कोई आइडिया है नहीं अभी।
क्योंकि खेत के ऊपर बात है कि खेत जो पानी वानी डाला हुआ था तो बता हुआ था उसी आ रहा है, वो नहीं आ रहा है तो इसको देख के जाएँगे। और इधर ये आ गए थे अंदर से मतलब अभी ये टीवी बंद करके आ गए हैं। अब होगी इनकी पढ़ाई स्टार्ट और आरू की मस्तियाँ देख लो। इसको लगता है, इसको मैंने एक दिन ऐसे ही बोल दिया था, मैं कल आंचा बनाऊँगी तेरा।